उत्तर परदेश के हात्रस कांड को लेकर पूरे देश में उबाल है सभी राजनितिक पातियों ने अपने स्तर से सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है आपको यहां बता दे कि शनिवार को राउल गांधी और प्रिंका गांधी हात्रस जा रहे थे वहीं कोंग्रेसी कारे करताओं के साथ वेपिडित परिवार के घर की तरफ जाने की योजना थी इसी बीच दिली नॉइडा फ्लाइ वे पर पुलिस और कॉंग्रेस कारे करताओं के बीच हाता पाई होगी बैरिकेट लगाकर बैठी पूलिस ने कॉंग्रेसी कारे करताओं को पकड़ना शुरू कर दिया तभी अचानक प्रिंका गांधी बैरिकेटिंग पर चड़ कर दूसरी और कूद गई वहां हो रही हलकी धक्का मुक्की का सामना उन्होंने किया लेकिन अपने कारे करता को पूलिस के कबजे से चुडाने में वहां काम्याब रही इस पूरे प्रक्रण का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है आपको बता दें कि दो दिन पहले भी रहूल गांधी और प्रेंका गांधी ने हातरस में पिरित के परिजनों से मुलाकात की कोशिश की थी लेकिन गाउं से काफी दूर ही उन्हें पूलिस पर शासन ने रोक लिया था इस दोरान राहूल और ने निताओं के साथ धक्का मुकी भी देखने को मिली थी पूलिस ने राहूल गांधी को हिरासत में भी लिया था कॉंगर्स कारे कर्टाओं को रोकने के लिए भारी पूलिस बल भी तैनाथ था इसी दुरान कुछ कारे कर्टा पूलिस की बेरिकेट को पार करके आगे जाने की कोशिश करने लगे कॉंगर्स कारे कर्टाओं को रोकने के लिए पूलिस ने कारे कर्टा को पकड़ लिया और लाठियां बरसानी शुरू कर दी जैसे ही परिंका गांधी ने कॉंग्रिस कारे करता को पिट्टा देखा वैसे ही वे बैरिकेट को गिराते हुए उस कारे करता के पास पहुची और पुलिस कर्मियों को धक्का देते हुए कॉंग्रिस कारे करता को बचा लिया इसके बाद उस कारे करता को गाड़ी में बठाया गया और राहूल गांधी और परिंका गांधी ने उसका हाल चाल पूछा काफी देर चले हंगामे के बाद पूलिस ने राहूल गांधी परिंका गांधी समेट 35 नेताओं को हातरस जाने की इजाज़त दे दी हातर जाने के दुरान रास्ते में परिंका गांधी ने मीडिया से बात की और योगी सरकार पर जम कर हमला बोला उन्होंने कहा कि सरकार को चाहिए कि वे पिडित परिवार की मदद करे और उन्हें समर्थन दे जाओ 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 जा एसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थाने वाल बार स्ब्सक्राइब करें